हेलो एवरिवन आप सभी का हमारी इस क्लास में स्वागत है आज की हमारी क्लास है अंतर राष्ट्रिय संख्या पद्धिती जाने की इंटरनेशनल नंबर सिस्टम टॉपिक पर ये टॉपिक सभी क्लासों के लिए प्योगी है जिस भी क्लास के बच्चे को ये टॉपिक नहीं देख सकते हैं पूरी वीडियो देखिए आप इंटरनेशनल नंबर सिस्टम मिलियन, बिलियन, ट्रिलियन ये सब आपने सुने होंगे पर ये लिखे कैसे जाते हैं वो सब इस वीडियो में हमने आपको बताया है तो वीडियो को लाश्ट तक देखिएगा आपको इंटरने नंबर सिस्टम के लिए क्या समझते हैं जैसे इंडियन नंबर सिस्टम होता है वो आपको पता होगा चौती क्लास से पढ़ना सुरू कर देते हैं हम हिंदी में कहते हैं एकाई धाई सेकड़ा हजार दस अजार लाग दस लाग करोड़ दस करोड़ अरब दस अरब इस तरी 100 वन्स्टेंस 100 वन्स टेंस 100 व cracking करें होता प्र उपर इनके हमारी नंबर सिस्टेंस कमें करें। जैनि कि वर्न्स 10 संड़ा इस के उपर हजार हैं मिलियन वाला होगा चौता वाला billion वाला होगा उससे अगला वाला trillion वाला होगा ठीक है तो इसमें तीन-तीन संख्यां के हम trick बनाते हैं हमारे यहां क्या होता है पहली संख्या 3 के बाद बागी फिर 2-2 के बाद होती है अब जब मैं इन numbers को लिखना सिखाऊंगा तो आपको यह बिल्कुल clear हो तो मैं इंग्लिज और हिंदी मीडियम दौनब में सिखाऊंगा, सबसे पहले सवाल को कर लेते हैं, 75672, ठीक है, अगर मैं इसे लिखूँ, तो यहां लिखूँँगा, once, tens, hundred, और once, और tens, अब ये तीनों संखिया एक साथ रहेंगी, और हिंदी में लिखूँँगा, तो एक दाइं, और धाइं, फिर मैंने क्या बता है, सुरुवाली तीन को चुटके, बाकी जो दोरों हैं, वो हैं हमारी हजार की, जाने की thousand की, अब ये एक ऐसी संखिया है, चाहें इसे इंट्रेशनल सिस्टम से लिख लो, चाहें इसे इंडियन सिस्टम से लिख लो, पाँ जंको और 672 जाने की 75,000 मैंने का आदा हम हिंदी होने के दोनोत रहे के बत्चों को बढ़ाऊंगा, पिशेत्तर हजार 672 ठीक है तो ये जो 5 अंको तक की संखिया चाहे तो आप इंडियन सिस्टम से लिख लो, चाहें इंटरनेशनल सिस्टम से उनपा कोई फरक नहीं पढ़ता है क्योंकि Indian system से लिखेंगे तो भी इतना ही आएगा इंट्राइटन से लिखेंगे तो भी इतना ही आएगा पर 6 अंको की संखिया जब होती है तो उनमें हमें फरक नजर आ जाता है अब हम बिल नी संखियाओं को पढ़ेंगे तो पहला सवाल है हमारा मैंने काफी दूर दूर ल तो उसमें system क्या है उपर मैं Uh ओंके शजालता हूं चलता है और पहला वाले के बाद रहेंगे यह तीन हमारे एकाईं, डाईं, सेकड़ा, एकाईं, धाईं, सेकड़ा, और ये एकाईं, यह तीन हो तो ऐसी रहेंगे, यह तीन हुए हमारे हजार वाले, और ये हो गया हमारा million बाला यानि कि सात्वा जो अंकों का million का होता है अब इसे लिखना का है वो ध्यान दीजिए सबसे पहले लिखेंगे हम eight million आठ million के नीचे है न तो हम लिखेंगे eight million ठीक है जी अब ये तीन अक्षरों का thousand मिलाकर एक साथ लिखेंगे कि हम इंडियन सिस्टम में क्या होता दो अंकों का thousand होता है सेवन्टी सिक्स थाउजेंड सिक्स्टी फॉर पर इसमें क्या लिखेंगे seven hundred sixty four thousand आपको इसमें जो है थाउजेंड के नीचे जो लिख रहा होगा वो एक साथ दिखा जाएगा seven hundred sixty four thousand आप और यह हमारा एसे है 295 इसे लास्ट में लिखना है कि एंड कि टू हंड्रेड कि नाइन्टी फाइड यह हो गया हमारा इंट्रनेशनल सिस्टम हिंदी में लिखेंगे तो इसे लिखतेंगे आठ मिलियन ठीक है जी और इसके बाद हजार में कौन से है साथ सो चौन सट हजार और फिर दो सो पिच्चे आनवे समझ में आगए आपको और करते हैं बिल्कुल के लिए रो जाएगा इतनी अच्छी तरीके से आपको बताईगा सबसे पहले इसमें लिखेंगे वनस टैंस अंड्रेड पहले तीन तीन के बाद कों में लगा लो तो ज्यादा अच्छी तरे सरेगा वनस टैंस हंड्रेड वनस टैंस हड्रेड थे अब एप तो ऐसे ये तीन हो जाएंगे ऊपर हमारे thousand वाले और यहाँ पर तीन ही है million वाले इसके बाद फिर billion शुरू हो जाता है ऐसी नीचे लिखेंगे हिंदी मीडियम के लिए तो एकाई धाई सेकड़ा एकाई धाई सेकड़ा और एकाई धाई सेकड़ा पहले वाला ऐसी रहेगा, दूसरे वाला काईदा ही सेकड़ा होता है, हजार के लिए, और तीसरा वाला होता है, मिलियन के लिए, इसके बाद बिलियन और फिट रही है, तो हम इंडिस में लिखेंगे पहले, तो यहां से लिखना शुरू करेंगे, जैसे हमें इंडियन 609,000 609,000 and 764 तो गलास्ट में यही बचा 7 164 हिंदी में लिखेंगे तो 805 के नीचे मिलियन है याने कि 805 मिलियन और इसके बाद 609,000 609,000 सुनने में अजीब लगता है क्योंकि इंट्रेशनल सिस्टम में हम 609,000 कभी नहीं लिखते पर इंट्रेशनल सिस्टम में इसी तरीके से है 764 ठीक है तो यह जो है दो सवाल मैंने आपको बताए है मुझे उम्मीद है आपको समझ में आए होंगे अब हम अगला सवाल करते है तीसरा सवाल और अच्छी तरह समझ में आ जाएगा नहीं आ रहा तो वीडियो पॉस कीजिए, रिवाइस कीजिए, दुबारा समझ ये और अच्छी तरह समझ में आएगा तीसरा सवाल है, और बड़ी संख्या लिए मैंना इसमें ताकि और अच्छी तरह आपको समझ में आजाए मिलियन बिलियन का चक्कर क्या होता है एक, साथ, पाँ, छे, नो, चार, साथ, आठ, छे, जिरो सबसे पहले इस पे लगए हैं कि इस हिसाब से लिख देंगे नीचे हमारा होता एकाई, धाई, सैकडा एकाई, धाई, सैकडा एकाई, धाई सैकडा और ये एकाई तो ये होगए हमारे तीनों और एक इसमें इस बार billion भी आ गया है तो यह हो गए हमारा billion का ठीक है जी अब इसे हम लिखेंगे कैसे इंग्लिस में लिखेंगे पहले तो one के नीचे किसके नीचे है billion के अकेला ही है यह तो one आ जाएगा billion one billion ठीक है उसके बाद यह तीनों एक साथ लिखे जाएंगे seven hundred fifty six million seven hundred fifty six million और उसके बाद इसकी बार यह यह nine hundred forty seven thousand के नीचे है तो nine hundred forty seven thousand nine hundred forty seven thousand और लास्ट में जो हमारे तीन है अंक वो लिखे जाएंगे eight hundred sixty एंड लाग लिख दो तो ज्यादा अच्छा रहता and eight hundred sixty हिंदी में कैसे लिखेंगे देखे एक के नीचे billion है तो एक billion ठीक है जी उसके बाद आती है million की बारी million की नीचे कितना है 756 million उसके बाद हजार की बारी तो 946,000 और उसके बाद 860 ठीक है समझ में आगए आपको एक और करते है चौता सवाल बिल्कुल अच्छी तरह समझ में आपको आ जाएगा अब तक नहीं आया है तो देखिए जी तीन-तीन के बाद पहले को में लगा लीजिए तो once, ten, hundred once, ten, hundred यह हो गया हमारा thousand वाला ठीक once और ten, यह हो गया हमारा million वाला ठीक है पहले once, ten, hundred फिर thousand आता million, फिर billion, फिर trillion ऐसी इसमें नीचे लिखेंगे एकाई, दाई, सेकड़ा एकाई, दाई, सेकड़ा यह हमारा हो गया हजार वाला जिसे अंग्रेजी में thousand वाल लिख रखा है मैंने और एकाई और दाई यह हो गया हमारा million वाला इसे तो आप लिखी लेंगे बहुत आसान है 60 million के नीचे है 60 million क्योंकि 60 ही लिखा हुआ है hundred नहीं है उसमें 545,000 545,000 और इसके बाद यह है बस केबल and six hundred two ठीक है हिंदी में लिखेंगे बहुत आसान 60 million 60 को कहते हैं 60 60 million और हजार के नीचे कितना 545,000 और लाश्ट में 602 यह हमारा हो गया हिंदी में तो चार सवाल हमने आपको बताए है 5 अंको तक की संक्या है एक सी रहती है चाहिए इंट्रनेशनल सिस्टम में लिख लीज़े चाहिए आप इंडियन सिस्टम में और 5 अंको से जैसी संक्या ज़ादा होगी international system में महाँ पर बदल जाता लिखने का तरीका हमने आपको सिखा दिया है आप वीडियो की revise करके देखिए pause करके देखिए आपको जरूर समझ में आ जाएगा अब इसका उल्टा करते हैं अब हमें संक्या दे रखिए सब्दों में Hindi English दोनों में और हमें लिखना इसे अंको में जैसे कि इंडिया सिटम में होता है पांच लाग छेहार सास सो तीस को लिखो दस हजार पांच सो बीस को लिखो इस तरीके से हमें इने भी लिखना है और लिखना इने भी आसान है इसमें तो एकी तरीके से लिखा जाएगा, हिंदी में हो जाए, इंगलिस में, पहले सवाल पढ़ते हैं, पाँच मिलियन सास सो तीस हजार दो सो सत्र है, अंग्रेजी में, तो हमें देखना कहा तक की हमें लगानी है, बिंदी मिलियन तक की, जैसे हम महा लगाते थे, यहां वाले हो गए, फिर कॉमा, वंस, टेंस, हंडेड़, यह थाउजन्ट वाले हो गए, और यह वंस, हो गया, मिलियन तो यह मिलियन में केवल वंस, तक लगाया है, वंस तक यह पाँच है, अगर फाज वह दूंगों कर को हो ता तो हम लगाते वंस, और टेंस, अगर यह तीन में आगए आपको यह वन स्टेंस हंड्रेट सुरूब वाले उसके बाद थाउजेंट आता है फिर मिलियन में है हमारा पांच उसके बाद थाउजेंट में किता है साथ सो तीज जाने 703 तो 703 आ जाएगा थाउजेंट के नीचे यह पूरा ही थाउजेंट माना जाएगा 703 यह थाउजेंट के साथ लिखा है और 217 जो लाश्ट में लिखा było वो लाश्ट के इन तक वो भी billion में 65 million है 302,105 15 billion 65 million 302,105 तो क्या करेंगे सबसे पहले हम लगाएंगे 1 से 10 से 100 यह तो यह आखिर वाले हो गए फिर यह 1 से 10 से 100 यह कौन से हो गए जी 1000 वाले हो गए यह उसके बाद 1 से 10 और 100 यह कौन से हो गए जी यह हो गए million वाले और यह billion तक जा रहा है और billion में भी 15 है जहने कि billion में भी once or 10 लगेगा तो यहां तो आ जाएगा 15 ठीक है 65 million तो million में केवल 65 लिखना तो 65 यहां मतलिक देना 65 को आएगा 110 के नीचे और यहां जाएगा जी तो बना 65 million बना 650 हो जाता अब thousand में कितना है यह 65 million हो गया thousand में है 302 थाउजन जैने कि 302 जैने कि 302 और लास्ट वाला 105 जैने कि 105 लास्ट वाला ही लिखा जाता है यहां कौमें हम लगा सकते हैं समझ में आ गया आपको उमीद है आ गया होगा अगला सवाल करते हैं सवाल नंबर 3 एक और करेंगे आपको और अच्छे ते समझ में आ जाएगा सवाल है 310,604,015 अंग्रेजी में 310,604,015 तो देखें million हैं यहां पर हैना इसी से पता लगा देखेंगे million में भी कहां तक hundred का नहीं कि once tens hundred यह शुरू वाली है once tens hundred यह thousand वाली है और once tens hundred यह हमारी million वाली है ठीक हंड्रेट तक क्यों लगा ही क्योंकि इसमें hundred तक ही million में हमें दे रखा है तो इसमें आ जाएगा three hundred ten million यहां तक हो गया six hundred four thousand six hundred four है पूरा thousand के नीचे और फिफ्टीन है केवल इस बार तो फिफ्टीन केवल यहां लिखा जाएगा यहां जाएगा zero ठीक है समझ में आगे आपको बहुत बढ़िया अब आगे केवल one word वाले हैं जो किन जाएतर अखवारों में पढ़ लेते हैं हमारी किताब हम पढ़ लेते हैं कि किसी की देश की पॉपुलेशन वन मिलियन है तो जादा तर अखवारों में जो इंटरनेशनल सिस्टम को यूज किया जाता है ठीक है और हमें वह पता नहीं होता कि एक मिलियन में कितने लाख होंगे तो वह पता करने के लिए मैंने कुछ वन वर्ड वाले भी इसमें लिखे हैं जैसे कि पहला सवाल है इसमें पांच ट्रिलियन सिंगल वर्ड का है पांच ट्रिलियन को अगर इंडियन सिस्टम में लिखेंगे तो कितना होगा उसको हमें बताना है तो पहले तो पांच ट्रिलियन को हम लिखेंगे इंटरनेशनल सिस्टम में तो ट्रिलियन तक की हम लगाएंगे और ये billion वाला, ये कौमे लग रहे हैं बीच में, और ये trillion का, trillion का single लेगा को कि हम पर single यह है, तो यहां आ जाएगा five, अब बाकी सब जगाएगा zero, तीन यह हो गई, तीन यह हो गई, तीन यह हो गई, और तीन यह हो गई, आकर Indian सिस्टम में इसकी value क्या होगी, हम पढ़ लेत हैं, काई दाइस, 1100,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 खроб होता है खळाब रिए गता कि अरब के बाद आता है ऐसी एक बिलियन में कितने जो है होंगे इंडियन Sistem जिस्टम के अनुसार तो हम लिकेंगे यह ऊंस सींद्रेट हो गया और यह आगा मिलियन भाला और सिंगल लिखना कियाând तो यहां 1 लिख देंगे और बाकी यह 3-0 और यहां भी 3-0 इंड्यीन सिस्टम में किता हाईगा एकाहिए दाहिए से एकडा हजा दस Хजा लाग, दसलाग, यानिकि एक मिलियन किते के बराबर होता है दसलाग के समझ मैं आ गया सो मिलियन किसके बराबर होगा तो यहांपर once tens hundred तीनो कर hundred तक लखेंगों, यहां के बल मिलिョन बागी सारे 0, ये भी जी और ये भी जी रू, आइंज सेक्ड़ा हजार, दसजार, लाग, दस-लाग करोड दस करोड तो यह हो जाएंगे दस करोड सो मिलियन हमारे दस करोड के बराबर हैं अगर आता है कभी अखवार में कि किसी की जो है संपत्ती 100 million है तो उसका समझ लीज़ें इनने सिस्टम में संपत्ती कितनी है उसकी 10 करोड है कि ख़वार में आता है कि आप अगर यह करेंगे तो आप 1 million जीच जाएंगे एक million का मतलब आप समझे कि 10 लाग के बराबर है ऐसी देखते हैं तो एक billion किसके बराबर होगा त यह thousand है यह million है और यह billion है इसी के नीचे हमें one लिखना है और बागी यह zero three तीन और तीन इसे पढ़ेंगे तो एक आई दाई से एकड़ा हजाद दस जालाग दस लाग करोड दस करोड अरब एक billion एक अरब के बराबर होता है ठीक है इसी तरह से एक और लाश्ट सवाल है कि 10 billion किसके बराबर होगा 10 billion तो 10 billion को लिखने के लिए क्या करेंगे देखिए once 10100 यह thousand वाले होगे once 10100 यह million वाले होगे और billion में कित्रा लगाना है once और 10 लगाने क्योंकि इस बार हमारा 10 है तो यहां आ जाएगा 10 अब बाकि यहां पर zero zero और zero इस इंडियन सिस्टम में के इकाई दाएं सेहकडा आजाँ सजालाग 10 लाग 10 लाग करोड 10 करोड अरब 10 आरब 10 आरब जाने की 10 million 10 अरब के बराबर 100000 एंड और बराबर होता है तो उम्ования तो इस तरह से आपको इंटरेशनल सिस्टम में संख्यां को पढ़ते हैं अगी होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेल आकें को दबा देना क्योंकि हमारे चैनल पर इस तरह की वीडियो लगाता राती रहती है आज की वीडियो में बस इतना ही है धन्यवाद